नमस्ते दोस्तों आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कस की हुई घीया की सबजी पकोडों के साथ और ये भरवा नारियल वाले भरवा परवन ये ही ये लॉकी को हमें कस करके और घीरा का शौक लगाया हूं है तो ये श्री चैतन्य महा प्रवो जी को बहुत पिये हैं नवबवीर धाम में उनकी मातर जी सची मातर जी रांच के बना के तैयार करते इसमें हमने हल्दी एड़ किये तो दुपैर के होग में ये उनको खिलाती की बड़े प्याल से हमने इसमें तस्कियावा अत्रग भी दि अत्रग देना बहुत जलूरी है इसमें तो फ्रेंड्स ये देखे हमने परवल को एक्तम खाली कर लिया है और इसका ये अंदर का जो सीट से गूदा है ये हमने एक बाव में अलग रख और ये अब हम मिक्सी में एक क्यूं अपना अत्रग और तीन टेमैटोस का पेस्ट प और नमक खल्दी से वैट करके लेनी के लिए इसके पेस्ट बनाएंगे ये तक देखिए हमारी जो कस कीवी लौकी है ये एक तम बढ़ियाद काफी पानी है इसमें तो वैसे तो सॉप्ट हो गई है चलिए आद देखते हैं हमारी लौकी की सबजी इसमें हमने ये पकोड़ में डाले हैं उड़त डालके सबसी एक तम तयार है इसके बिनाई हो गई है और एक तम पानी नहीं तो ये देखिए फ्रेंग्स हम लोग ये कोपनेट डेसिकेटेट पावडर जो में मिलता है ये दो टेवल स्पोन हमने है इसमें है ये कड़ी बीव्स हमने बढ़िया से इसमें आप सौटे करनी है और ये परवल का स्मूदा है आज प्रेंच इसमें आरून नहीं हमने डाले के सौटे हो गया है ये आप स्टफिंग और रागें अराम अराम से और ये थोड़ा सामने रेसन घोला है उसका जो मू है परवल का उसको सीन करेंगे करेंगे परवल को तो दोस्तों देखिए ये हमारे राई हो गया है तो इसको हम उतारते ही ये देखिए और ये परवल तैयार है अब इसके हम ग्रेवी तैयार करेंगे देखिए थोड़ा सा तेले डाला है हमने और ये जीरा क्रैकल हो रहा है ये ग्रेवी आपके सामने पी सी ती इसमें दही पोस्ताना और टमेटोस अध्रष अजिए इसमें रश्विगी लान मेचने और हलका से नमाख सेदा और हदी एक करें दनिया का उगर एक किया जैसे ही उबाल आएगा हम लोग परवल इसमें डाले ने कड़ाई में और फिर उसको हमें फखने देंगे आज की कैसे लगी रेसिपी अगर पसंद आई तो लाइक करिए शेयर करिए उपने फ्रेंड्स और फैंली मेंबर्स के साथ और सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल बेल आइकन दबा के ताकि नोटिफिकेशन्स नए वीडियो की आपके पास पहुंचे और रेम को हमें इतम आज की सिंदेश्ट अगरवा परवर्ड उचलते हैं तो गुपाल जी को जवेदन खरें विष्ण बाप्त विंदुर्ड को डंडवत पर नाम करता हूं गुपाला ये के नश्वे गई है ये सारे हमारे लगीचे के पुष्पर हैं आज अपराजिता पुष्पर महुत से खीरें देखी और रिविस्कस के और ये पीले कनेर के फूल अब राज़ोग के दर्शिन करते हैं कि ये कोकुनेट परवन ये लोगी कर्स करके सब्जी होना है ये खीरा और ये तहीं बड़ा को बहुत प्रिये है चलिए भक्तवन और दोस्तों मित्रों पुजल हमारे सब लोग कोपाली का प्रशार सेवा करिये हैं हमारे साथ हैं